हेलो फ्रेंज, अक्सर कहा जाता है कि हमें नबजाज शिशु को गाय का दूद्ध गलती से भी नहीं बिलाना चाहिए लेकिन क्यों? वो इसलिए क्योंकि गाय का दूद्ध भैस के दूद्ध या फिर मा के दूद्ध से काफी ज्यादा भारी होता है और बच्चे की पाचन के लिए उतनी स्वस्त नहीं होती है जो उस दूद्ध को पचा पाए लेकिन यहीं दूसरी तरफ अगर आपका बच्चा एक से दो साल का हो गया है तो आप अपने बच्चे को गाय का दूद्ध बिना डरे पिला सकते हैं क्योंकि गाय के दूद्ध के अंदर पोशर तत्वों की भरमार होती है भेंस के दूद्ध से ज्यादा और मार्केट में मिलने वाले पैकेट वाले दूद्ध से कही ज्यादा उसके अंदर प्रोटीन के मातरा होती है कैश्रिंग के मातरा होती है जो नाकि वल आपके बच्चों के दात और हड़ियों को मस्बूत बनाती है बनकि उन्हें allergy और संक्रमन से भी बचाती है आपने कई बार सुना होगा कि यदि बच्चे को बुखार हो जाए तो उसे गाए का दूथ थोड़ी थोड़ी मात्रा में या फिर उसके digestive system के अनुसार देते रहना चाहिए अगर बच्चे को उल्टी हो रही है तो आप इसे अवर्ड कर सकते हैं लेकिन अगर आपका बच्चा इसे अच्छे तरीके से digest कर पा रहा है तो आप अपने बच्चों को गाए का दूथ पिला सकते हैं क्योंकि ऐसा करने से बच्चों के अंदर allergy का खत्रा काफी हद तक कम हो जाता है किसी भी प्रकार के बखार से बचने के लिए, संक्रमन से बचने के लिए या फिर सर्थी सुखाम से बचने के लिए आप अपने बच्चों को गाए का दूथ पिला सकते हैं ऐसा करने से ना केवर उनकी बॉड़ी को energy मिलेगी बल्कि लंबे समय तक आपके बच्चे allergy के खत्रे से बचे रहेंगे इस वीडियो को देखी और अपने व्यूस को हमार साथ शेयर करिए मेरी beauty और health से related वीडियो को देखने के लिए YouTube पर like, share और subscribe कीजे